Hello student, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज हम ए के रामानुजन की फेमस पोएम इकोलॉजी की समरी को अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। इस पोएम में रामानुजन बताते हैं कि कैसे हमें प्रकृति का रिस्पेक्ट करना चाहिए और उसे बचा कर रखना चाहिए। तो चलिए अब हम लोग इसकी समरी को और अच्छे तरीके से समझते हैं। तो ये जो पोएम इकोलॉजी है इसे रामानुजन के पोएम्स के तीसरे वॉल्यूम सेकेंड साइड से लिया गया है और ये पब्लिश हुआ था वर्क 1986 में। और ये जो पोएम है काफ़ी वेल नोन पोएम है, काफ़ी मशहूर पोएम है। और इसमें जो स्पीकर हैं वो जो कि पोएट ही हो सकते हैं या कोई जो इमेजिनरी पर्सन है जो इस पोएम को बोल रहा है, वो बता रहा है कि वो अपनी माँ के प्रति बहुत ज़्यादा डिवोटेड है और उनकी जो माँ है वो नेचर के प्रति यानी प्रकृति के प्रति बहुत ज़्यादा डिवोटेड है। तो जब वो देखता है कि उसकी जो माँ है उसे माइग्रेन हो गया है, यानी बहुत ज़्यादा सिर दर्द हो रहा है, एक सीवियर अटैक आया है माइग्रेन का, तो उसे इस बात पे बहुत गुस्सा आता है कि इतना सर दर्द होने के बावजूद भी उसकी माँ जो है वो उनके आंगन में उग रहे चंपक के पेड़ों को नहीं कटने देना चाहती, जबकि उसका जो सिर दर्द है वो उन चंपक के पेड़ों में जो चंपक के फूल आए हैं उन फूलों में जो पराग है, पोलन्स हैं, पोलन ग्रेन्स, उसके कारण ही माँ को सर दर्द हो रहा है, लेकिन फिर भी माँ उन पेड़ों को कटना नहीं देना चाहती। तो इतना ज़्यादा सर दर्द हो रहा था माँ के सिर में कि उनको उल्टियाँ हो रही थी। और ये सब क्यों हो रहा था? Because of the fragrance of the pollen of the flower of red champak every time it is in bloom. तो जैसे मैंने आपको बताया, वो जो चंपक फ्लावर्स जो पेड़ पर उगे हुए हैं उसकी महक के कारण, उसके पोलन्स की वजह से माइग्रेन हो रहा था मम्मी को। और ये जो फ्रैग्रेंस है, ये खुशबू जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी है और वो सफोकेटिंग है। और ये जो पीले पोलन ग्रेन्स हैं, पराग है, ये हर तरह हर जगह पर ये स्प्रेड हो गया है। और स्पीकर का जो घर है, उसके घर की जो दरवाजे हैं और खिड़कियां हैं, दीवारें हैं, वो भी स्ट्रॉन्ग स्मेल को रोक नहीं पा रही हैं और ये जो स्ट्रॉन्ग स्मेल है वो घर में घुसती जा रही है। तो स्पीकर कहते हैं कि हमारे घर की जो दीवारें हैं वो हर चीज़ को एब्जॉर्ब कर लेती हैं, फिर चाहे वो साउंड हो, साइट हो, किसी प्रकार का दृश्य हो या इंसानों की आवाज़ें हों या कोई जब चल रहा है तो उसके पैरों की आवाज़ हो, हर चीज़ को वो एब्जॉर्ब करती हैं। लेकिन इस पोलन डस्ट को वो दीवारें तक रोक नहीं पा रही हैं और ये जो पोलन ग्रेन्स हैं वो सीधे हमारे घर में अंदर आ रहे हैं। लेकिन पोएट की जो माँ है उसे बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट और प्यार है उन चंपक के पेड़ों के लिए जो उसके यार्ड में, आंगन में उगे हुए हैं। और वो कहती है कि मुझे याद भी नहीं है कि ये पेड़ कब से यहाँ उग रहे हैं, शायद उसके जन्म के भी पहले वो वहाँ पर उग रहे हैं। और उस फैमिली की जितनी भी औरतें हैं उनको सबको फ्लावर्स उन चंपक के पेड़ों से ही मिलते थे और उन फूलों को वो अपने भगवानों को चढ़ाया करती थी वो औरतें। लेकिन यही इन्हीं फ्लावर्स की जो फ्रेगरेंस है, खुशबू है, उसकी वजह से माइग्रेन हो रहा है माँ को और इसीलिए बच्चे डिसाइड करते हैं कि इन पेड़ों को काट दिया जाएगा। लेकिन जब माँ ये सुनती है कि पेड़ को काट दिया जाएगा तो उसे बहुत गुस्सा आता है। She flies into a fury, यानी बहुत नाराज़ हो जाती है वो और प्रोटेस्ट करने लगती है कि नहीं, इन पेड़ों को मत काटो। और यहाँ से जो पोएट हैं वो हमें बता रहे हैं कि किस तरीके से जो माँ है उसके मन में उन पेड़ों के प्रति, प्रकृति के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार है और इस तरीके से अनअवेयर, यानी माँ जानती नहीं है लेकिन इनडायरेक्टली वो नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्पोक्स पर्सन है, एक ऐसी इंसान है जो नेचर को बचाना चाहती है। और वहीं पर जो पोएट है वो आज का मॉडर्न एडुकेटेड इंसान है जो नेचर के प्रति, प्रकृति के प्रति अपनी ड्यूटी को भूल चुका है। तो एक तरफ माँ है जो प्रकृति को बचाना चाहती है और वहीं दूसरी तरफ उसका बेटा है जो कि उन पेड़ों को काट रहा है या मतलब काटना चाहता है और नेचर के प्रति अपनी ड्यूटी को भूल गया है। तो जो माँ है वो उन पेड़ों की सिर्फ पॉजिटिव साइड ही देखती है, वो नेगेटिव साइड नहीं देखती। She says that the tree is as old as her. तो वो कहती है कि मैं, मेरी जितनी उम्र है उतनी ही इस पेड़ की भी होगी, ये बहुत पुराना पेड़ है और इसने भगवानों को वर्शिप करने के लिए बहुत सारे फ्लावर्स दिए हैं। और जब कोई चिड़िया यहाँ से उड़कर जा रही होगी और उसने अपने ड्रॉपिंग्स गिराए होंगे, यानी उसने जब अपना पेट साफ किया होगा, यानी कि यूरिन पास की होगी, तो उसमें से जो मतलब जो गिरा होगा उसमें से ये जो सीड्स हैं वही इस पेड़ का रूप अब उन सीड्स ने ले लिया है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, ऐसा माँ कहती है। It is a good omen, it may give a terrible headache to one line of cousin. So वो कहती है कि भले ही आ, कुछ लोगों को जेनेटिकली इससे टेरिबल हेडेक यानी माइग्रेन आ जाएगा, लेकिन फिर भी ये एक अच्छा प्रतीक है, अपने घर के बाहर उग रहा है ये पेड़, इसीलिए इसे नहीं काटा जाना चाहिए। तो इस तरीके से जो माँ है उसका एक इमोशनल अटैचमेंट है पेड़ के प्रति और इसीलिए वो अपने बेटे को अलाउ नहीं करती है कि वो उस पेड़ को काटे। और यहीं पर ये जो पोएम है उसकी समरी खत्म हो जाती है। I hope आपको ये समझ में आई होगी। सो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।